Hi friends, assalamualaikum, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक नुस्खा diabetes मतलब शुगर के पेशेंट के लिए। Diabetes किसी भी एज ग्रुप के लोगों को हो सकती है, ये बच्चों को भी हो सकती है। इंडिया में पाँच में से एक व्यक्ति diabetes से इफ़ेक्टेड है। इंडिया को कैपिटल ऑफ diabetes भी कहा जाता है। अगर आपकी फैमिली में पहले किसी को भी ये प्रॉब्लम रही है तो ये आपको भी हो सकती है। अगर इसे कंट्रोल नहीं किया गया तो ये हार्ट अटैक, ब्लाइंडनेस या किडनी फेलर में रिजल्ट कर सकती है। आज मैं आपको जो नुस्खा बताने जा रही हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है diabetes के लिए और साथ ही साथ इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं जो मैं आप लोग को आगे बताऊंगी। आज हम बनाएंगे एक churan मतलब एक पाउडर बनाएंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसका यूज़ हमारे घर में भी होता है, मेरे मम्मी इसका यूज़ करते हैं तो काफ़ी हद तक उनकी diabetes कंट्रोल में रहती है। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा क्योंकि ये नुस्खा बनाने में बहुत ही आसान है, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है। एक महीने में ही आपके शुगर को कंट्रोल में कर देगा और आपकी दवाइयाँ धीरे-धीरे करके बंद हो जाएगी, आपको मेडिसिन्स नहीं लेना पड़ेगी शुगर की। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से बनाया जाता है। तो यहाँ पे मैंने 100 ग्राम के करीब Saunf लिया है। Saunf जो होती है वो हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करती है और शुगर को कंट्रोल में रखती है। तो 100 ग्राम के करीब मैंने लिया है Saunf. साथ ही साथ मैंने लिया है 100 ग्राम के करीब ज़ीरा। ज़ीरा जो होता है वो वज़न को कम करने के साथ साथ बहुत सी बीमारियों से हमें बचाता है। ज़ीरे के सेवन से एक्स्ट्रा फैट बर्न होता है, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ज़ीरे के सेवन से कोलेस्ट्रॉल और शुगर लेवल भी कम होता है। तो 100 ग्राम के करीब लिया है ज़ीरा। अब यहाँ पे मैंने लिया है ajwain, 100 ग्राम ही लिया है ajwain. Diabetes को कंट्रोल करने में हेल्प करेगी। Ajwain हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करती है, बदहज़मी को दूर करती है, एक्स्ट्रा फैट को बर्न करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। Ajwain लेने से हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है। तो 100 ग्राम मैंने लिया है ajwain. यहाँ पे 100 ग्राम के करीब ही मैंने लिया है methi दाना। तो methi जो होती है वो diabetes को कंट्रोल करने में हेल्प करेगी, हार्ट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम को कंट्रोल में रखती है, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाती है, बालों के लिए और स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है methi। और यहाँ पर 100 ग्राम के करीब ही मैंने लिया है Kali jiri। ये ज़ीरा नहीं है, ये Kali jiri है। ये सबसे ज़्यादा काम करेगी शुगर को कंट्रोल करने में। तो 100 ग्राम ही लिया है। जितने भी Ingredients हैं सब मैंने सेम क्वांटिटी में लिए हैं, 100 ग्राम ही लिए हैं।
और यहाँ पर 100 ग्राम मैंने लिया है kalonji. Kalonji हार्ट की बीमारियों को दूर करता है, लीवर के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है, इम्यूनिटी इम्प्रूव करने में बहुत ही फ़ायदेमंद है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है, शुगर को भी कंट्रोल करता है। इसके काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो 100 ग्राम मैंने लिया है kalonji. अब यहाँ पे सबसे पहले मैं फ्राई पैन में सौंफ को ऐड करूँगी और मीडियम फ्लेम पर मैं इसे रोस्ट करूँगी। मॉइस्चर निकलने तक रोस्ट करना है, 2 से 3 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। फिर इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसे ज़्यादा भूनना नहीं है, बस मॉइस्चर निकले इतना हमें इसे रोस्ट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, सौंफ जो है भून के रेडी हो गई है। तो मैंने इसे ठंडा होने के लिए एक प्लेट में निकाल दिया है। अब हमारी जो दूसरी इंग्रेडिएंट्स हैं, ज़ीरा, इसे भी हमें इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर रोस्ट करना है। इसे ज़्यादा हमें जलाना नहीं है, हल्का सा बस भून लेना है ताकि पीसने में आसानी हो। तो ज़ीरा भी भून के रेडी हो चुका है, तो इसे भी ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे एक अलग प्लेट में। सब इंग्रेडिएंट्स को हमें अलग-अलग भून लेना है, एक साथ नहीं भूनना है, ये आपको याद रखना है। अब सेम उसी फ्राई पैन में मैं ऐड करूँगी अजवाइन। तो अजवाइन भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, आधे मिनट में ही ये आसानी से भून जाएगी मीडियम फ्लेम पर। तो इसे भी हम इसी तरीके से हल्का हल्का भून लेंगे, फिर इसे ठंडा होने के लिए निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो देखिए फ्रेंड्स, अजवाइन भी भून चुकी है, इसे भी मैं निकाल लूँगी एक प्लेट में ठंडा होने के लिए। अब हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स है methi. Methi को भी इसी तरीके से हमें रोस्ट करना है मीडियम फ्लेम पर। तो ये बहुत ही अच्छे से इसका पाउडर बनेगा, स्मूथ पाउडर बनता है। नहीं तो ऐसे ही हम methi को पीसेंगे तो वो पीसने में बहुत ही प्रॉब्लम होती है, जल्दी पीसे नहीं जाती है। तो इसे भी मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दिया है। अब सबसे पहले मैंने सौंफ लिया है। सौंफ को मैंने एक मिक्सर के जार में पीस लिया है। देखिए इस तरीके से स्मूथ पाउडर बन जाती है। तो हमें फ़ाइन पाउडर बनानी है इसकी, तो इसको मैं ऐड करूँगी एक बड़ी सी प्लेट में। देखिए अब दूसरा हमारा जो इंग्रेडिएंट्स है वो है ajwain. Ajwain को भी इसी तरीके से मैं पीस लूँगी। तो देखिए मैंने इसे भी पीस लिया है। इसे भी मैं सौंफ के साथ ऐड कर दूँगी एक प्लेट में। देखिए उसी प्लेट में मैं ऐड करूँगी। अब मैंने लिया है ज़ीरा। तो देखिए ज़ीरे को भी मैंने पीस लिया है। हमें बहुत ही बारीक पाउडर बनानी है, फाइन पाउडर बनानी है इस सब चीज़ों की। तो इसे भी मैंने ऐड कर दिया है। अब मैंने लिया है methi, तो methi को भी मैंने पीस लिया है। देखिए।
तो आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ पाउडर बन जाती है मेथी की। तो इसे भी मैं ऐड कर दूँगी सब चीज़ों के साथ। अब यहाँ पे मैंने लिया है सौंठ, 100 ग्राम ही मैंने लिया है सौंठ। तो सौंठ को भी हमें पीस लेना है, सौंठ को हमें भूनना नहीं है। तो इस तरीके की सौंठ आती है मार्केट में, आसानी से मिल जाएगी आप लोगों को। तो इसे हम फाइन पाउडर बना लेंगे और फिर छन्नी से इसे छान लेना है। देखिए छन्नी से मैंने छान लिया है ताकि इसकी जो दस्तियाँ वगैरह होती है वो निकल जाए। तो इसे भी हम ऐड कर देंगे ये सब चीज़ों के साथ। अब ये सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स हमारा नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स है kalonji. तो kalonji को हमें रोस्ट नहीं करना है, भूनना नहीं है, इसे ऐसे ही हम पीस लेंगे तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो एक मिक्सी के जार में मैं इसे ऐड कर दूंगी और अच्छे से इसे पीस लूँगी, स्मूथ पाउडर बनाना है। तो देखिए kalonji के पाउडर मैंने बना ली है, बहुत ही स्मूथ पाउडर बन जाती है। तो इसे भी हम ऐड कर देंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स हमारा है काली जीरी। तो काली जीरी को भी मैंने रोस्ट नहीं किया है, इसे भी ऐसे ही हमें पीस लेना है। तो एक मिक्सी के जार में डालकर मैं इसे स्मूथ पाउडर बना लूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स इसकी स्मूथ पाउडर बन गई है, इसे भी मैं ऐड कर दूँगी। अब ये सब चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। लेकिन उससे पहले जो हमारा लास्ट इंग्रेडिएंट्स बचा है काला नमक, 1 टेबलस्पून इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहे तो छन्नी से इसे छान सकते हैं, तो बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये इस तरीके का पाउडर बनके रेडी हो जाता है। इसे आप कोई भी एयर टाइट जार में भर के स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है, इससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। शुगर कंट्रोल करने में बहुत ही फ़ायदेमंद है ये पाउडर। उसके साथ साथ बहुत सारे बीमारियों को दूर करता है, इससे कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। कमर का दर्द, जोड़ों का दर्द, हड्डियों का दर्द बहुत ही आसानी से दूर हो जाता है। अब इसे खाने का तरीका मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो इसे एक गिलास गुनगुने पानी के साथ आपको मेडिसिन की तरह एक चम्मच भर के लेना है सुबह के नाश्ते से पहले। और अगर आप सुबह भूल जाते हैं इसे लेना तो रात में सोने से पहले आपको इसे एक टेबलस्पून भरकर लेना है गुनगुने पानी के साथ। ये नुस्खा आप लगातार 3 महीने करके देखिए, 100% गारंटी के साथ आपकी शुगर कम हो जाएगी, मेडिसिन बंद हो जाएगी। ये नुस्खा ट्राई करने से पहले आप अपनी शुगर ज़रूर चेक कर लीजिएगा और बीच-बीच में चेक करते रहिए, आपको खुद ही इसका इफ़ेक्ट पता चलेगा। तो वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना अपने फैमिली और फ्रेंड्स में। और चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।